तो कैसे हो आज आप लोग? आज तक हमने पढ़ाई किया है software engineering के मॉडल के बारे में, क्या क्या मॉडल है, हम कौन कौन सी मेथोडोलॉजी से पूरा प्रोजेक्ट बनता है। लेकिन अब से हम बातें करने वाले हैं टेस्टिंग के टाइप्स के ऊपर, कौन कौन से टेस्टिंग किया जाता है, कौन कौन सा टेस्टिंग इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा यूज़ होता है और रियल टाइम सिनेरियो में हम वो टेस्टिंग कैसे परफॉर्म करेंगे, तो वो सब चीज़ें हम आज से स्टार्ट करने वाले हैं।
Camera rolling action.
तो उससे पहले हमें ये समझना होगा कि टेस्टिंग के क्या-क्या टाइप होते हैं, हम कौन-कौन से टेस्टिंग करते हैं और टेस्टिंग को कौन से वे में हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं मित्रों, टेस्टिंग का मेजरली दो पार्ट है, एक है black box testing, black box testing और दूसरा है white box testing. तो इसमें बेसिकली क्या होता है कि black box testing और white box testing ये सिर्फ फंक्शनल टेस्टिंग बोल, बोला जाता है और इसको बोला जाता है यूनिट टेस्टिंग या कोड लेवल का जो टेस्टिंग होता है इसको white box testing बोला जाता है। और दोनों के बीच में जो है ये ग्रे बॉक्स टेस्टिंग है, लेकिन ये बहुत हिडन एरिया है, ओनली सबको नाम ही पता है, नाम के अलावा रियल इंडस्ट्री में मेजरली दो ही चीज़ होता है। और ये जो टेस्टिंग होता है ये डेवलपर करता है white box testing, और black box testing हम टेस्टिंग टेस्टर लोग करते हैं। तो इसमें क्या होता है, मेजरली डिफरेंस क्या है कि फॉर एग्जांपल मैंने एक छोटी सी एप्लीकेशन बनाई है, लेट से ये मेरा एप्लीकेशन है, उसमें क्या है, यहाँ पे एक यूज़र नेम का फील्ड है, उसके बाद एक पासवर्ड का फील्ड है और यहाँ पे एक लॉगिन का बटन है। ये मेरी लॉगिन की एप्लीकेशन है। और क्या होगा कि जैसे ही मैं इसको लॉगिन करूँगा तो यहाँ पे मैं होम पेज के ऊपर नेविगेट होगा। ये है मेरा होम पेज, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, अगर मेरे को black box testing करनी है तो इसमें क्या होगा कि मैं क्या करूँगा कि मैं यहाँ पे यूज़र नेम एंटर करूँगा, मैं यहाँ पे पासवर्ड एंटर करूँगा और मैं लॉगिन के ऊपर क्लिक करूँगा और मैं वेरीफाई करूँगा कि मैं होम पेज पे जा रहा हूँ या नहीं जा रहा हूँ। इसके पीछे जो कहानी है वो मेरे को नहीं जानना है और वो मेरे को पता भी नहीं होगा, एज ए टेस्टर वो मेरे को पता नहीं है। मैं सिर्फ उसका फंक्शनलिटी को वेरीफाई करूँगा और मैं यहाँ पे बहुत सारे इनपुट्स दूंगा, for example valid user name, valid password, invalid user name, invalid password. फिर वो फील्ड होता है तो फील्ड का कोई स्टैंडर्ड होता है, फॉर एग्जांपल ये सिक्स टू ट्वेल्व लेता है या एट टू फोर्टीन लेता है, तो ये सब उसके स्टैंडर्ड्स होते हैं। तो उसके हिसाब से डेवलपर ने बिल्ड किया होता है। तो मैं चेक करूंगा, यहाँ पे सेवन डाल के देखूंगा, फिर पंद्रह डाल के देखूंगा ये चलता है तो नहीं। तो ये हो गया मेरा फंक्शनल टेस्टिंग। तो इसमें क्या है कि मेरे को कुछ लेना देना नहीं है कि पीछे से एप्लीकेशन कैसे चलता है, तो उसको ये इसको हम बोलते हैं black box testing. अब एक और आता है white box testing. ये कौन करता है तो क्या डेवलपर करते हैं और इसकी स्क्रिप्ट लिखी हुई होती है डेवलपर ने। ये ये मैन्युअली एक एक लाइन पढ़ के चेक नहीं कर सकते। इसमें क्या होता है कि क्योंकि थाउजेंड्स ऑफ लाइन्स का कोड होता है तो फॉर एग्जांपल लॉगिन की फंक्शनलिटी मान के चलो तो उसमें क्या होता है कि हम जैसे आपको पता ही होगा, आपने लॉगिन किया होगा बहुत सारी एप्लीकेशन में, तो क्या होता है कि जैसे हम पासवर्ड ऐड करते हैं तो ऐसे सर्कल सर्कल हो जाता है या फिर ऐसे स्टार स्टार बन जाता है। तो इसमें क्या होता है कि ये इसके पीछे बहुत सारे उसने अल्गोरिथम लिखा है, उसके बाद उसने इंक्रिप्टेड डिक्रिप्टेड की फंक्शनलिटी हो लिखी होती है। फिर ये हमारा क्लाइंट हो गया, ये हमारा क्लाइंट हो गया, तो यहाँ से डेटा कहाँ पे जाएगा, सर्वर में जाएगा। तो उसके बीच में एपीआई होती है, जो एपीआई होती है वो भी डेवलपर ने लिखा होता है। तो उसके पीछे thousands of line, five thousands of line का कोड होगा। तो ये जो कोड का टेस्टिंग है ना, वो डेवलपर लोग करते हैं ताकि बग कम आए। जितना भी हम ज़्यादा टेस्टिंग करेंगे उतनी बग कम आती है। तो ये स्टैंडर्ड जब बड़ी बड़ी कंपनी होती है उसमें सारा का सारा प्रोसीजर फॉलो होता है। तो ये हो गया white box testing. तो अब हम डिटेल में जानेंगे कि ये दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है। तो सबसे पहला डिफरेंस ये है कि black box testing जब हम करते हैं तब हम उसको कोड की देखने की या कोड को समझने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन यहाँ पे जब हम white box testing करेंगे तो कोड हिडन नहीं रहता, हमें कोड को देखना है और उसके बाद हम कोड को टेस्ट कर रहे हैं, हम एप्लीकेशन को टेस्ट नहीं कर रहे। white box testing में हम कोड को टेस्ट कर रहे हैं। तो ये हो गया हमारा पहला डिफरेंस। उसके बाद दूसरा डिफरेंस ये है कि जो black box testing है वो हमेशा टेस्टर करता है और white box testing 99% case में डेवलपर ही करता है। उसके बाद black box testing में कोड का उतना नॉलेज की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमें सिर्फ फंक्शनलिटी टेस्ट करनी है, ना कि हमें कोड देखने वाले हैं। तो यहाँ पे कोड का उतना नॉलेज की ज़रूरत नहीं है। बट white box testing में हमें कोड का नॉलेज की रिक्वायरमेंट है, कोड को हमें समझना है, क्योंकि हम यहाँ पे क्या करेंगे कि लाइन बाय लाइन जो कोड है हम उसको टेस्ट करने वाले हैं। उसके बाद ये है कि blackbox है वो फंक्शनल टेस्टिंग है। वाई फंक्शनल टेस्टिंग? क्योंकि blackbox testing में हम क्या करते हैं कि हमें जो फंक्शनलिटी है एप्लीकेशन की वो टेस्ट करेंगे। फॉर एग्जांपल मान लो ये मेरा Facebook का होम लॉगिन पेज हो गया, तो यहाँ पे मेरे को यूज़र नेम फिल है, यहाँ पे पासवर्ड फिल है और यहाँ पे लॉगिन बटन है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे पासवर्ड एंटर करूँगा, सॉरी यूज़र नेम एंटर करूँगा, पासवर्ड एंटर करूँगा एंड then login पे ऊपर क्लिक करूँगा। तो एप्लीकेशन कैसे फंक्शनल होता है, ये क्लिक करने के बाद मैं कहाँ पे जाता हूँ वो हम वेरीफाई करते हैं। ये हो गया हमारा black box testing. बट इसमें क्या होगा, लॉजिकल इसको टेस्टिंग क्यों बोला जाता है व्हाइट बॉक्स को, कि इसके पीछे लॉजिक क्या लिखा होता है कि अगर मैं लॉगिन करूंगा तो उसके इंटरनल कौन कौन सा कोड काम करता है। अगर यहाँ पे मेरे पास 500 लाइन है तो एक लाइन में से दूसरे लाइन में कैसे जाते हैं, उसका लॉजिक, उसके पीछे लॉजिक क्या लिखा है, क्या डेटा स्ट्रक्चर है और क्या एल्गोरिदम्स उसका यूज हुआ है, तो वो सब देखा जाता है। इसके लिए इसको लॉजिकल टेस्टिंग बोलते हैं। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं कि ये blackbox testing है वो हायर लेवल टेस्टिंग है, क्योंकि यहाँ पे हमने समझा कि हमें कुछ वो कोड बोर्ड या ऐसा कुछ देखना नहीं है, ऊपर ऊपर से हम एप्लीकेशन को टेस्ट कर रहे हैं। बट ये लोअर लेवल होता है, ये डिटेल में लाइन बाय लाइन कोड ये सब हम चेक करते हैं। उसके बाद blackbox testing छठा डिफरेंस है हमारा black box testing trial and error base होता है। क्यों ट्रायल एंड एरर है? तो कि यहाँ पे हमने वैलिड यूजर नेम डाला, वैलिड पासवर्ड डाला, फिर लॉगिन के ऊपर क्लिक किया, फिर इनवैलिड डाला, वैलिड डाला, इनवैलिड वैलिड डाला, तो ये सारे कॉम्बिनेशन में एरर्स है, ये सब हम चेक करते हैं। तो ये हो गया हमारा trial and error base. But यहाँ भी ये लॉजिकल बेस है, जो भी कोड लिखा है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमने फोर लूप लिखा है, तो फोर लूप में क्या होता है कि I is equal to zero, then वो टेन बार इटरेशन करना पड़ता है, तो ये हमारा फोर लूप हो गया। तो उसके पीछे टेन इटरेशन में क्या क्या होता है वो हर एक का हमें लॉजिक देखना है। या फिर पासवर्ड, यहाँ पे क्लाइंट में से जब सर्वर के पास पासवर्ड जाता है तो डेटा इंक्रिप्टेड होता है, डिक्रिप्टेड होता है, ये सब लॉजिक यहाँ पे देखा जाता है white box testing में, और वो इम्प्लीमेंट हुआ है उसका हर एक लाइन का टेस्ट किया जाता है। तो ये लॉजिकल बेस हो गया। उसके बाद कुछ कुछ टाइप्स है black box testing के और कुछ एग्जांपल है white box testing के। तो blackbox के एग्जांपल क्या है, तो कि फंक्शनल टेस्टिंग हो गया, स्मोक टेस्टिंग हो गया, रिग्रेशन टेस्टिंग हो गया, सैनिटी टेस्टिंग हो गया। तो ये blackbox के टाइप है। और white box में क्या है, तो कि पाथ टेस्टिंग है, लॉजिक टेस्टिंग है, कंडीशनल टेस्टिंग है। तो ये सब white box के टाइप हो गए। तो मैं मानता हूँ कि ये सब समझ में आ गया है, और उसको अगर आपको डिटेल में डिफरेंस चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में आर्टिकल में से आपको मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, शुक्रिया।